Hello Friends, इन वीडियो में हम Arduino को कैसे इस्तमाल कर सकते हैं, वो जानने का प्रयास करेंगे, यह देखिए, यह एक Arduino है, Arduino Uno, इसको आपने एकसर प्रोजेक्ट में देखा होगा, तो कोशिश यह होगी कि हम इसको कैसे यूज कर सकते हैं, यह सीखें, लेकिन यह वीडियो मैं उनके लि और मैं शुरू से शुरुआत करता हूं, और शुरुआत करेंगे, ब्रेड बोर्ड से, तो मैं मान के चल रहा हूं कि आप ने इसको कुछ हद तक इस्तमाल किया है, पर अगर नहीं किया है, तो भी आप सीख सकते हैं, कि यह क्या चीज है, ठीक है, तो मैं पहले एक दो बैटरी, 9V, अच्छा खासा ज्यादा माउंट का वोल्टेज है, इसको अगर आप कंपेर करो इससे, यह 1.5V का है, 1.5V, and this is 9V, तो हम इससे काम नहीं करेंगे आज, इससे भी किया जा सकता है, अगर हम 2 या 3 सेल ऐसे लगा लें, पर मैं इससे काम करूंगा, और यह देख रहाता है, यह इसके उपर स्नैप करेगा, इसको यह ऐसा दिखता है, यह इसके उपर ऐसे फिट हो जाता है, इसमे यह तार लगी-लगाई आती है, मैंने दो तारे इसमें और जोड़ी हैं, मैं आपको बताता हूं को कौन सी तारे जोड़ी हैं, यह देखिए, इसे बोलते ह सिरे ऐसे निकले हुए है अभी आप देखेंगे इसका फायदा क्या है यह breadboard के अंदर दिख से आरामसे चला जाता है इसका असली कारण यह है इसको इस्तेमाल करने का इस breadboards के इन छेदों में जाता है तो यह कई प्रकार से आता है यह दो जो सिरे हैं इनको बोलते हैं male to male male सिरे हैं क्योंकि इसके दोनों सिरे male प्रकार के हैं इसको बोला आता है male to male jumper wire and of course और भी तरिकों से और भी प्रकार का आता है यह वाला देखिए इसमें धेर सारे jumper wires इसमें से मैं एक अलग निकाल लेता हूं, अब देखिए, यह वाला जो सिरा है, इस प्रकार का जो है, इसको बोलते हैं female end, तो यह कौन सा है, female to female, यह भी काफी useful होता है, और एक और प्रकार का आता है, कुल तीन प्रकार के आते हैं, मेरे पास एक और सेट है, इसको मैं निका जाल लेता हूं, यह है, एक सिरा, male variety का है, और एक सिरा, female variety का है, तो इसको बोलते है, male to female, तो इसका फाइदा क्या है, इसे तीन टाइप के होने का, आप connections बना सकते हैं, मान लेजिए, आपको तार को लंबा करना है, जोड़ना है, तो आप इसको दिखरा होगा, यह इसमें चला जाता है, तो यह अंदर गया, और यह देखे, ऐसे जुड़ गया, तो यह fit हो गया, अब यह देखे, दो नो end male to male बन गया, तो यह इसका फाइदा है, इसको बोलते है, jumper wire, तो हमने बैटरी की बात कर ली, connector की बात कर ली, और देखे, मैंने यह दो jumper wires इसमें connect कर दिया ह इसमें tape लगा दिया है, आप इससे कहीं अधिक professional तरके से कर सकते हैं, पर फिरहाल इससे काम चलेगा हमारा, अब यह दो ends मैं आराम से breadboard में लगा सकता हूं, इसलिए मैंने ऐसा किया है, perfect, okay, let's see then, और क्या चाहिए मुझे, मैं आपको अब इतर दिखाता हूं, इसको ऐसे दिखें, यह हटा देते हैं side में, यह breadboard है, मुझे उमीद आपको दिख रहा है, दिखते हैं तो रोशनी बढ़ा के, okay, और अब देखें, यहाँ पर मैंने कई प्रकार के resistors ले रखे हैं, यह है 220 ohms का, R लिखा हूआ है, R मतलब resistance, 220 ohms, okay, this is, यह वाला है, 330 ohms का, R लिखा है, R मतलब ohms, okay, ohm का symbol बनाना मुश्किल है, R लिखना असान है, इसलिए 330 ohms यहाँ पर लिखा हूआ, देखें, ऊपर, तो यह 330 ohms का है, और मैंने लिया, 1 kilo ohm, 1 k, k मतलब 1000, right, so 1000 ohms, और एक मैंने लिया, 10 kilo ohms, 10,000 ohms, okay, kilo ohm मतलब 1000, okay, तो यह रख लेते हैं अपने, अब मैंने कुछ LEDs ले ली हैं, आपने देखा होगा LEDs को, देखे, LEDs के, अगर आप सिरों को देखेंगे, तो एक सिरा लंबा है, और एक सिरा छोटा है, okay, देखे, सब के, यह लंबा है, यह छोटा है, जो सिरा LED का लंबा होता है, उसको आप हमेशा positive volts से positive voltage प्रोवाइड करेंगे, तो इसके positive वाले पर इसके लंबे वाले पर, लंबे वाले को positive बोलुँगा आप से मैं, और छोटे वाले को negative, तो लंबे वाले पर पॉज्टिव वोल्टेज देना है और चोटे वाले पर नेगिटिव वोल्टेज देना है क्या चाहिए हमको रिजिस्टर हो गया यह हो गया अब बेट बोर्ड यह देखेगे इसमें धेरे सारे छेद हैं जब आप इन छेदों को देखे यह वाले जो छेद यह एक कॉलम में यह सारे अपस में आपको दिखाऊंगा as a proof कि मैं जो बोलों से बोलों यह सारे आपस में इस डारेक्शन में जाते हो तो यह कॉलम इस कॉलम से नहीं है तो आप ऐसे समय लीजे कि यह जितने भी छेद हैं इन सब के नीचे एक metal की वायर जा रहे जो की सब को connect कर रही हो के पर इस से इस column से जब आप इस column की तरफ जाते हैं तो कोई connection नहीं है इस column का connection यहीं पर खतम हो जाता है यह जो ridge है बीच में यह जो divider है इसके इस तरफ आने पर connection इस से नहीं है मतलब यह इससे connected नहीं है यह दो रेल आप देख रहे हैं इस तरफ यह दो रेल्स हैं एक रेल नीचे और एक रेल उपर यह रेल और ऐसे दो रेल यहां है यहां से लेके यहां तक आपस में connected है ऊपर वाली रेल पूरी connected है नीचे वाली रेल आपस में connected नीचे वाली रेल पे जितने भी पॉइंट से ही आपस में connected है पर यह रेल इस रेल से connected नहीं है ऐसे बाकी हैं मैं आपको करके दिखाऊंगा तो आपको ज्यादा अच्छा समझ आएगा और आप खुद से चेक भी कर सकते हैं LED लगाके मैं आपको हो जाएंगे okay let's see so हम क्या करना चाहते हैं हम चाहते हैं कि this is not so good यह battery का सिमबल है यह cell का सिमबल यह plus यह negative छोटा वला negative होता है यहाँ पर मैं एक resistor लगाता हूं इसको R denote करेंगे और यहां पर मैंने एक LED लगा यह LED का सिमबल है ऐसे कर दिया LED का सिमबल है यह यह देखे ऐसे यह इसल में diode का सिमबल है यह ऐसे सिंबल का मतलब क्या कि ये ट्रेंगल क्या बोल रहा है ये ट्रेंगल बोल रहा है इस डारेक्शन में करेंट जा सकता है और ये लाइन ऐसे क्या बोल रही है कि इस डारेक्शन में करेंट नहीं जाएगा तो इसमें करेंट हमेशा ऐसे फ्लो करेगा ऐसे फ्लो नहीं LED भी एक डायोड होती है, इसलिए यह सिंबल ऐसा ही है, तो हमें यह बनाना है, तो देखे, मैं करता हूँ, आपको दिख रहा है, पॉजिटिव वाला रेड में है, तो मैंने रेड डाला यहां पर, ब्लैक वाला नेगिटिव है, मैं नेगिटिव को यहां लगा देता हूँ, तो यह दो जमपर वायर्स कनेट कर दिए, अब मुझे रेजिस्टर लगाना है, अब रेजिस्टर की वैल्यू क्या होनी चाहिए, अब रेजिस्टर की वैल्यू क्या होनी चाहिए, यह कैसे पता लगाएंगे, यह मैं अगली बार बताऊंगा, इस बार एक 1000 Ohms के resistance से शुरू करते हैं देखते हैं कि क्या होता है ये रहा 1000 ohms और 1 kilo ohm तो मैं ये 1 kilo ohm ले रहा हूँ ये रहा 1 kilo ohm तो देखें ये मैंने इस column में लगाया एक end और दूसरा क्यों कि तब यह ड़नों एंड आपस में connect हो गया अगर आगर मैंने ऐसे जोड दिया तो यह गलत हैं दो अलग लग columns में लगाना है मैं थेक्ैस लगा डिया अबältी लगग लिए यह एड़े सिरे हैं मैं लगा देता हँ ऐसे यह यहां पर जिस कॉलम में ये वाला तार जा रही है रेजिस्टर की ये एंड जा रहा है उसी में ये लगाया एक छोटा वाला एंड में इसमें लगा रहा हूं और बड़ा वाला किसी दूसरे लगा अब क्या हुआ अब यह हो गया कि यह वाला एंड यह यहां पर है यह रेजिस्टर आया यह वाला यहां पर है led का love यह रेजिस्टर का यह नहीं है यह हुआ ही यह यहां पर क्नेक्ट हो गया क्योंकि कि इस पर जितने भी पॉंट्स से सब कनेक्ट हो गए बाउनों कि यह आप यह दूसरा नहीं आंड यहां पर है फिरहाल नेलेटी ऊल्टी दोगाई है, मैंने L.A.W.S.E अडाइ में लगाई है, मैंने L.A.W.S.E उल्टी ऐसे लगाई है क्योंकि छोटा ओलाईwritten नेगिटिव है, यह वालने मैं फॉश्तिव है तो मैंने छोटा end यहां लगाया हुआ है positive अब मुझे बस power supply connect करनी है इसके दोनों से रहे यहां लगाने है और वो काम बहुत ही आसान है क्योंकि मैं अब jumper wire यूज कर सकता हूँ यह रहे मेरे पास दो jumper wires ध्यान दीजिए मैं हमेशा रंगों का ध्यान रख रहा हूँ लाल और काला यूज कर रहा हूँ ताकि confusion न हो अब मैंने बोला था यह सब connected है आपस में तो यहां लगा जेते हैं ठीक है आपको दिख रहा होगा और अब यह वाला क्या यहां लगाने से आएगा काम होगा नहीं होगा क्यों क्योंकि यह इससे connected नहीं है तो मैं इसको यहां अब connect हो गया okay let's look at the other end okay यह रहा काला वाला negative और यह मैंने लगा दिया यहां पर और इसको जलना चाहिए था लेकिन यह नहीं जला इसका मतलब कुछ गरबढ है गरबढ यह है कि मैंने आपको बताया LED एक diode है okay उसमें current तभी जाएगा जब यह positive हो और यह negative हो अभी क्या हुआ मैंने यह चीज उल्टी लगा रखी है और देखे current इससे नहीं जा सकता है तो मैं इसको उल्टा कर देता हूँ positive वाला positive पर और negative वाला negative पर और यह हमारी LED जल गई दिख रहा है गया दिख रहा है okay अब क्या कर सकते हैं अब मैंने one kilo ohm लिया था यह resistance okay और आप सोच रहोंगे कि one kilo ohm कैसे पता चला तो कैसे पता चला तो बाद में पता लगाएंगे लेकिन यह कर सकते हैं कि अगर मैं resistance की value change करूँ तो क्या होता है okay पताने record भी हो रहा है कि नहीं हो रहा है तो देखते हैं कि क्या होता है okay so what I will do now is okay let me अब मैं 10 kilo ohm लेता हूं देखते हैं कि तब क्या होता है अभी one kilo ohm लगा हूँ one thousand ohms अब देखते हैं one kilo ohm अगर मैं लगाऊं तो क्या होता है ठीक है तो यह मैंने लिया one ten kilo ohm sorry ten kilo ohms लिया यह one kilo ohm निकाला side में रखा और 10 kilo ohm लगाना है कहां लगाना है इस वाले कॉलम में एक और इस वाले कॉलम में एक okay देखें जल रहा है आपको दिख रहा है correct अभी भी जल रहा है लेकिन अब धीमा जल रहा है देखा आपने काफी धीमा हो गया है मैंने resistance की value 10 गुना बढ़ा दिये one kilo ohm से मैं 10 kilo ohms पर गया अब आपकी LED जल तो रही है लेकिन बड़ी धीम ही जल रही है ठीक है तो 10 kilo ohm पर ऐसा जलता है side कर देते हैं let's look at sorry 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 अब मैं 10 kilo ohm को हटा के वापस 1 kilo ohm लगाता हूं अभी देखे कितना बढ़ी है जल रहा है ठीक है अब मैं 1 kilo ohm को भी हटा के अब मैं लगाता हूं 330 ohms फिर देखते हैं क्या होता है अब यह काफी कम हो गया है अब बढ़िया जल रही है 330 ohms okay अब 330 ohms हटा के और यह register गरम हो रहा है actually मैं register को मैं जो छू रहा हूं तो अच्छा खासा गरम हो रहा है जोर से और यह गया okay let's put another one पहले जो यूश किया था okay और इस तो शायद खराब हो गया देखते हैं क्या हो इसको यह रहा आपका 330 ohms okay याद रखिए बैटरी हमारी 9V किया है ठीक है और कम करके देखते हैं और यह चूने में ही गरम लग रहा है इसको भी छोके देखते हैं क्या होता है यह भी गरम हो रहा है पर बहुत जादा गरम नहीं हो रहा है थोड़ा सा गरम हो रहा है okay now अब हम 220 ohms यह लेके देखते हैं काफी तेज अल रहा है और रेजिस्टर तेजी से गरम हो रहा है okay okay अब मैं मेरे पास एक और है रहां गया I thought मेरे पास एक 100 ohm का भी था शायद नहीं ला है but anyway आपने देखा कि रेजिस्टर की वैल्यू बढ़ाने पर LED धीम ही जल रहा है इसका मतलब जो रेजिस्टर है वो जो करेंट जा रहा है LED के थू उसको कम कर दे रहा है इसके वज़से वो धीम ही जलती है अगर आप बहुत चोटी मात्रा का रेजिस्टर लेंगे अभी 220 पे जल रहा था जो कि और तेज गरम भी हो रहा था पर जैसे आप और नीचे जाओगे एक पॉइंट पर LED जल जाएगी इसका मतलब करेंट इतना ज्यादा जा रहा होगा LED से कि वो जल जाएगा इसलिए इंपोर्डेंट है जानना कि कितने करेंट पर आपकी LED चलेगी मैक्सिमम कितना करेंट वो वो विध्स्टेंड कर सकती है और तो मिलेंगे नेक्स वीडियो में झाल